फर्रुखाबाद में प्राचीन सिक्के प्राप्त करने का मुख्य सोर्स कम्पिल, संकिसा, कन्नौज व फर्रुखाबाद का बर्तन बाजार व सर्राफा है। पीतल के बर्तन की मैन्युफैक्चरिंग होने के कारण पुराना धातु हाथरस व आसपास के क्षेत्रों से गलने के लिए आता था। आवक धातु में पुराने तांबे की टूट फूट के साथ बोरों भर तांबे के सिक्के होते थे। इन सिक्कों की छटाई में मुगल कालीन इंडियन स्टेट्स, प्राचीन कुशान, हर्ष, मौर्य वंश, मथुरा आदि अनेकों सिक्के प्राप्त होते थे। खेतों आदि की जुताई में प्राप्त सिक्के सर्राफा बाजारों में बिकने आते थे। मुझे याद है ये वेशकीमती सिक्के होते थे। मौर्य वंश के सिक्कों की बात ही कुछ और थी। हर्षकालीन सिक्के अधिकता में थे। मुगलकालीन सिक्कों की भरमार थी। लगभग हर माह दिल्ली, मेरठ व लखनऊ से सिक्कों के खरीदार मार्केट के चक्कर लगाने आते और मून मांगे दाम सिक्के खरीद ले जाते। एंशंट history मेरे पिता का रुचिकर विषय था। उन्होंने अशोक व हर्ष पर पुस्तकें भी लिखी। उन्हें कुषाणकालीन पाली व अन्य भाषाओं का ज्ञान था। यही कारण है कि बंबई, कलकत्ता, उज्जैन आदि विश्वविद्यालयों के शोधकर्ता प्रोफेसर सिक्के पढ़वाने भेजा करते थे। आप सोच रहे होंगे मैं यह सब क्यों बता रहा हूँ। असल में यह सब बताने का कारण है, हमें अपने इतिहास में कोई रुचि न होने व जानकारी के अभाव के कारण हमने अपनी धरोहरों के बारे में कभी कुछ नहीं सोचा। सब कुछ इधर उधर बिक जाने दिया। आज मार्केट से प्राचीन सिक्के गायब हो चुके हैं। जानकारी न होने की वजह से इन्हें गला बर्तन बना दिया गया। फर्रुखाबाद में बंगश काल के तकरीबन 40 किले थे। सभी जमीन से गायब हो चुके हैं या कब्जा कर लिए गए। बची कुची धरोहरें धराशायी हो चुकी है। नई बस्ती में स्थित जीआईसी नवाब तफज्जुल हुसैन का दरबार था। इसके प्रांगण में दो कब्रें थी, जिसमें से एक इकबाल मंद खां की कब्र थी। अंग्रेजों ने स्वतंत्रता की लड़ाई में इन्हें फांसी पर लटका दिया था। बेकदरी से इसे भी उखाड़ डाला गया। कुछ वर्ष पहले कन्नौज के पत्रकार इतरंगरी के पुरातन संपदा बचाओ समिति के संरक्षक विकास अवस्थी ने कुछ अति प्राचीन खंडहर ढूंढ निकाले। ये संयोगिता मार्ग पर सुगंध विकास विभाग के पीछे स्थित है। अवस्थी व मुश्किल अंदर प्रवेश पाए और खंडहरों के फोटो जारी किए। पुरातत्व विभाग लखनऊ को सूचित किया। क्या कार्यवाही हुई अभी तक कुछ नहीं पता। कहावत कही गई है, जो कौम अपनी धरोहर नहीं संभाल सकती वो ज्यादा दिन जिंदा नहीं रहती।
मुझे सिक्के जमा करने का शौक है। मेरे एक स्टूडेंट ने पूछा था कि पुराने सिक्के जमा करने से क्या फ़ायदा, तो मैंने उसे बताया, सिक्के व डाक टिकट इकट्ठा करना एक शौक है। सिक्कों के पीछे छिपी जानकारी होने से देश के प्रति विश्वास व गर्व होता है। की गई गलतियों से सबक मिलता है। सिक्का न केवल अर्थव्यवस्था बल्कि समाज के भीतर राजनीति, परंपराओं और सत्ता की संरचनाओं में अंतर्दृष्टि प्रदान करता है। क्या धरोहरों की कोई जाति व धर्म होती है? इस विषय पर आप क्या सोचते हैं?
अगर पोस्ट पसंद आए तो लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल बटन दबाना न भूलें।